नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका अपने चैनल एच्पी टैड प्रिपरेशन में तो आज जो मैं यह पोस्ट लेकर रहा हूं इसके द्वारा में आपका ज्यान वह इस पर बात पर लान जाता हूं कि एच्पी टैड की जो नोटिकेशन दो चरिक किस आई है इसके अंदर ज यह अपनी एच्पी टैड की नोटिकेशन है यह अपलाई करने पर आपको ओनलाइन पर टीचर्स एलिजबिटी टेस्ट ठीक है पोस्ट कर आए थी यह आए थी हमारी पास 15 अप्राल 2021 को पोस्ट आगे थी एच्पी बोस्ट की साइट पर ठीक है और यह जो अपडेट है य नोन मेडिकल सास्तरी एल्टी जेवी टी पंजाबी उर्दू वेकेंसिस जून 2021 के लिए ठीक है आपको पता है साल में दो बार होता है हमारा एच्पी टैट लेकिन अभी जो करोना का काल चला हुआ है तो इसके अंदर अभी हम यह नहीं कह सकते कि यह साल में अभी इस बार एक बार होगा यह दो बार दोबार होने के चांस है तो आप जो है वो अभी पहली बार के लिए त्यारी रखेगा ताकि आपको इस बार में यह एच्पी टैट का पिपर हो जाए अब हम बात करेंगे इसके अंदर अगली बात एप्लिकेशन फीज की तो जो हमारे पास में चांस है और उनकी सब केटिगरी से उनके लिए 800 रुपे फीज है ठीक है ओबी सी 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 एस्टी सीडियूल कास्ट और फिंजिकल हैंडिकेप्ट के लिए 500 रुपे फीज रखे है ठीक है बाकि जो अब आप फीज बरेंगे उसके अंदर सर्विस चार्ट तो सर्विस टेक्स होंगे वो बैंक के अनुसार होंगे अलग लग ठीक है पेमेंट मोर सिर्फ ओनलाइन रखा हुआ है आप किसी भी नैट बैंकिंग के थूँ या अपने डेविट कार्ट के थूँ इसकी पेमेंट कर सकते हैं इसके बाद इंपोर्टेंट डेट क्या कि स्टार्टिंग डेट देने पड़ेंगे यानि जनल कर्टिग्री में अगर 800 पर फीज है तो आपको 800 में 300 एड करके 1100 पर फीज देनी पड़ेगी ठीक है अगर आपने क्रेक्शन करनी है अगर आपने फॉर्म भर दिया है तो उसके लिए डेट्स दे रखिया है इन्होंने 19 अपरेल से 19 जून से 21 जून तक ठीक है दोस्तों एडमिट कर जो है वह आप बोर्ड की वेबसाइट से डाउनल करेंगे चार दिन एक्जाम के पहले से ठीक है अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो डेट है एक्जाम की डेट भी इन्होंने साथ ही साथ दा दिया है जैसे कि जेबिटी और सं और मेडिकल और लैंग्विज टीचर गली टैट है यह होगा 10 जुलाई 2021 को डेट ओफ टीजिटी आर्ट अंड मेडिकल यह है 11 जुलाई 2021 और डेट ऑफ पंजाबी और अर्दू टैट है 18 जुलाई 2021 तो सारे के सारे जो पिपर हैं वो हमारे जुलाई के मंस में होगा ठीक ह अब आती है बात एज लिमिट की तो इसमें कोई अपर एज लिमिट नहीं है आपकी एज चाहे जितनी भी हो ठीक है लेकिन रेटार्मेंट देज से पहले है तो जो एज क्रेटिरिया है वो अपाइंटिंग अथोर्टी वो रेकूर्मेंट और प्रोमोशन रूल के हिसाब स होगा अब मैं आपको बताने चाहँगा कि जो इसके अंदर एक्साम होते हैं लग लग इसके लिए क्वालिफिकेशन के लिए आर्ट के लिए बना है तो इसके लिए आपके बास में बीए बीकॉम बीए डोनी चाहिए टीजिटी नोन मेडिकल का बनना तो इसके लिए लगाट्स गोर्च तो अगर आप ल्ट के लिए लांगव टिच्र टार्य लेंग लिए तो इसके लिए बीए लेड एंडी में बीए बीए के लिए की लिए आपके बास में खालिफिकेशन होले और यदि आप उर्दू लैंगोज टीचर लेंए ऑर उर्दू विए बीए ये इसके लिए qualifications रखी गई हैं तो आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि इसको form बन आप 13 जून से पहले जो है वो इस form को भर दीजिए ताकि आपको जो है वो 300 पे extra fees ना देनी पड़े I hope आपको मेरी आज की वीडियो जो पूसंद है होगी इसको like और share वच्चे कीजिएगा ठीक है जल्दी आपको नई पोस्ट किरूँगा तब तक के लिए धन्यवाद